एक अमेजिंग न्यूज़ निकलकर सामने आ रही है कि जो Daniel Cormier हैं, जो UFC के अंदर पहले चैंपियन भी थे, फाइटर भी थे और अब कमेंटेटिंग कर रहे हैं, अब वो WWE में जा रहे हैं। WWE की 8 अक्टूबर को यानी सैटरडे को एक्सट्रीम रूल्स नाम का एक इवेंट होने वाला है। अब उस एक्सट्रीम रूल्स में Daniel Cormier मैट रिडल और सेथ रोलिंस के बीच में एक फाइट होने जा रही है, उसमें स्पेशल रेफरी बनकर आएंगे। अब WWE कोई भी न्यू स्टोरी लाइन चलाती है तो कहीं ना कहीं से तो स्टार्ट करती है। तो यहां पर यह हिंट मिल रहा है कि अभी Daniel Cormier WWE में स्पेशल गेस्ट रेफरी बन के जाएंगे, लेकिन उसके बाद वो आगे स्टोरी लाइन में कंटिन्यू कर सकते हैं। यानी एक और ऐसा UFC का फाइटर जो शिफ्ट हो रहा है किसकी तरफ, WWE की तरफ, और वो कोई और नहीं Daniel Cormier है। तो ये काफी अटपटी, काफी अमेजिंग न्यूज थी। आप लोगों का क्या रिएक्शन है? ऐसा भी हो सकता है कि Daniel Cormier और ब्रॉक लेसनर के बीच में ये कोई राइवलरी क्रिएट करें। आपको याद है ना, UFC रिंग में आकर जब Daniel Cormier चैंपियन था तो इनकी थोड़ी बहुत कहा सुनी भी हुई थी ब्रॉक लेसनर की और Daniel Cormier की। तो अब Daniel Cormier आपको दिखेंगे WWE में, और एक्सट्रीम रूल्स जो 8 तारीख को होगी, सेथ रोलिंस और मैट रिडल के बीच में एक गेस्ट रेफरी में रेफरी बनते हुए। ये न्यूज़ आपको कैसी लगी और कौन-कौन से और UFC के जो फाइटर हैं जो अब रिटायर हो चुके हैं और वो शिफ्ट कर सकते हैं WWE में, आपको क्या लगता है कौन-कौन है वो, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हिंदी में अगर आपको UFC की वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और दोस्तों तक शेयर करें। Take care. और हाँ, अब से मैं छोटी वीडियोस बनाया करूंगा एनालिसिस की भी, आपका सजेशन मान लिया है मैंने।